काट रहे हैं, लेकिन बावन गांवों से ज्यादा इलाकों में टेरर बना हुआ है। रिपोर्ट देखिए।
गांव से शहर, एक जिले से दूसरे जिले तक, हर जगह आदमखोर भेड़िए ने आतंक मचा रखा है। भेड़ियों का हमला लोगों की जान पर भारी पड़ रहा है। वन विभाग से लेकर शूटर तक आदमखोर भेड़िए को पकड़ने के लिए लगे हुए हैं, लेकिन भेड़िए इतने शातिर हैं कि अभी तक वन विभाग और प्रशासन के हाथ नहीं लग पाए।
आदमखोर भेड़िया अब भी आजाद टहल रहा है और गांव के लोग घर के अंदर रात बिता रहे हैं। वहीं गांव के कुछ लोग टोलियों में घूमने का काम कर रहे हैं, टहलने का काम कर रहे हैं, रात भर पहरा देते हैं, गश्त करते हैं, ताकि आदमखोर भेड़िया अगर दिखाई दे तो ये लोग तुरंत हल्ला करें, शोर करें, गांव वालों को अलर्ट कर दें, जिससे कि उनकी जान बच सके, या वन विभाग को सूचित करेंगे कि यहाँ पर आदमखोर भेड़िया देखा गया है।
आदमखोर भेड़िए कैमरे में कैद हो रहे हैं। गांव वाले मोबाइल से भेड़ियों की तस्वीर भी ले रहे हैं। बाइक पर जाते वक्त भेड़िया का वीडियो भी बना रहे हैं, लेकिन वन विभाग की भारी भरकम टीम दो भेड़ियों को पकड़ नहीं पा रही। हालात ये हैं कि भेड़ियों के आतंक को देखते हुए गांव के लोगों के हाथ में भी लाठी डंडे और लालटेन है। रात भर सड़क किनारे तंबू लगाकर पहरा दे रहे हैं।
आदमखोर भेड़िए का ऐसा आतंक कि पूरे क्षेत्र में डर और भय का माहौल है। विधायक जी, काफ़ी दिन हो गए, कई महीनों से आ, ये पूरा जो क्षेत्र है वो इसमें डर और भय के साये में जी रहा है। किसान रातों को काम नहीं कर, सो नहीं पा रहे हैं और दिन में काम नहीं कर पा रहे हैं। कब मुक्ति मिलेगी इस पूरे संकट से?
और पहला शब्द तो आपने कहा है कि लोग डरे हैं, सहमे हैं। ना तो अब क्षेत्र का कोई व्यक्ति डरा है और न सहमा है। लोग जागरूक हुए हैं। जहां किसी के पास टार्च नहीं थी गांव में, अपने मोबाइल से काम चलाते थे, वहां टार्चें लोगों ने ले ली हैं। जहां डंडे लेना छोड़ दिया था, वहां लोगों के हाथों में डंडे आ गए हैं, गन्ना काटने वाला फरसा आ गया है, भाला आ गया है। मतलब अपनी सुरक्षा के लिए वो तत्पर हो गए हैं, जागरूक हो गए हैं।
UP के बहराइच में आदमखोरों ने ऐसा आतंक मचा रखा है कि लोगों में खौफ का माहौल है। आलम यह है कि आदमखोर के डर से लोग अपने घरों में कैद हो गए हैं, लेकिन वन विभाग के अधिकारी भेड़िए को तवान में बता रहे हैं।
कैमरा ट्रैप से जब तस्वीरें आएंगी और साइमल्टेनियसली वो देखी जाएंगे कि भाई कहाँ है लोकेशन, यदि उसमें भेड़िए कैद होते हैं, मान लीजिए एक ही टाइम में कैद हो जाते हैं, तो तो ये एकदम ही क्लियर हो जाएगा कि भाई दोनों अलग अलग है, जो भी है एक वहाँ जो घूम रहा है वो अलग, या इसी झुंड का एक उधर जा रहा है फिर वापस आ जा रहा है, क्योंकि इनकी कैपेबिलिटी ऐसी होती है कि बीस पच्चीस किलोमीटर का फासला तय कर सकते हैं दो दिन में। पंद्रह किलोमीटर तक अमूमन देखा गया है कि ये चलते रहते हैं, दिन के बारह घंटे पंद्रह घंटे तक ये चलते रहते हैं, थकते नहीं हैं, बहुत ही एजाइल किस्म का जानवर होता है।
लेकिन वन विभाग के अधिकारी भेड़िए को अब तक पकड़ नहीं पा रहे हैं। UP के बहराइच ही नहीं, आसपास के जिलों में भी आदमखोर का आतंक देखने को मिल रहा है। ये भेड़िए लोगों को निशाना बना रहे हैं। प्रशासन और वन विभाग की तरफ से आदमखोर को पकड़ने की कोशिश की जा रही है, लेकिन भेड़िया इतना शातिर है कि वन विभाग के हत्थे नहीं चढ़ रहा। यही वजह है कि बहराइच में सन्नाटा पसरा है। लोग खुद को बचाने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। Bureau report, Republic Bharat.
और हम सीधे रुख कर लेते हैं, हमारी सहयोगी मीनाक्षी इस वक्त हमारे साथ सीतापुर से जुड़ गई हैं, बहराइच से हमारे सहयोगी वैभव भी हमारे साथ है। लेकिन सबसे पहले आपके पास मीनाक्षी आते हुए जरा बताइए, क्योंकि अब जो चिंता है वो और बढ़ती जा रही है, क्योंकि हमले लगातार बढ़ रहे हैं, एक बार फिर से आदमखोर तस्वीरों में कैद हुआ है। अब गांव वाले इस वक्त किन परिस्थितियों में जीने को मजबूर हैं, क्या उनका कहना है, वन विभाग की क्या तैयारियां, क्या एक्शन प्लान?
गायत्री, बिल्कुल देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि मैं सीतापुर के महमूदाबाद में मौजूद हूं और महमूदाबाद के नारायणपुर गांव में यहां पर भी भेड़िए ने अपना आतंक फैलाना शुरू कर दिया है। एक महिला मेरे साथ है, मैं सीधे तस्वीरें दिखाती हूं क्योंकि कल शाम ही उन पर अटैक हुआ है। शाम छह बजे उन पर अटैक हुआ जब वो नल पर गई हुई थी। उनसे बात करते हैं, क्या हुआ था आप हमें बताएंगी?
जी सर, हम नल पर लैट्रीन गए थे यहाँ, तो हम डिब्बा भर लिए लैट्रीन गए थे तो हमको भेड़िया ने आए गिरा के काट ली।
आपने बचने की कोशिश की, कोई बचाने आया?
हमारी सिस्टर।
अच्छा, आपने देखा भेड़िया ही था?
जी सर।
चोटें आपको ज्यादा आई हैं, डॉक्टर को दिखाया?
जी सर, चोट है।
भेड़िया यहाँ पहले आया या पहली बार देखा?
पहली बार देखा है।
आपने सुना होगा कि यहाँ पर भेड़िए का आतंक काफी है।
जी सर।
ठीक है, कुछ और लोगों से भी हम बात करते हैं क्योंकि इन्हें काफी चोटें आई हैं। वो तस्वीरें भी मैं आपको दिखा देती हूँ कि भेड़िए ने किस तरीके से उनके हाथ पर हमला किया, उनके पैर पर हमला किया और उनके शरीर पर भी कई जगह ऐसे निशान हैं जो भेड़िए के आतंक की गवाही देते हैं। आप लोग बताइएगा कि यहाँ आपने भेड़िया पहली बार देखा?
हाँ सर, पहली बार साहब।
देखा, हाँ, पहली बार, पहले नहीं देखा था।
इसके पहले नहीं। तो आपने इसके बारे में अब जानकारी दे दी है वन विभाग को?
जानकारी पूरी हो चुकी है। अभी सुबह अभी आए थे कुल लोग और आए और वो पुनः चले गए। चार बजे का टाइम दिया कि चार बजे हम आएंगे यहाँ पे।
पिंजरा विंजरा लगाएंगे कुछ कह के गए?
नहीं, ये तो हमको कुछ नहीं जानकारी है। ये बोले कि जार है, जाल से।
इंस्पेक्टर आएंगे, इंस्पेक्टर तो कहना जान वो करेंगे।
जाल लगाएंगे कहे थे साहब।
हाँ,
जाल लगाएंगे।
हाँ साहब कहे थे, रेंजर साहब ने कहा था,
अच्छा, आप लोगों ने सुना होगा बहराइच में भी इसी तरीके से है भेड़िए का आतंक,
साहब सुना था, हाँ बहराइच में सुना था साहब।
तो आपको लग रहा था कि इस तरह भी इस तरीके से भेड़िया कभी आ सकता है?
हाँ ये सोचते थे साहब आएगी किसी दिन, वही मौका हो गया, कभी ज़िंदगी में कभी नहीं हुआ, आएगा टाइम।
ये जीवन में पहली बार ऐसा हादसा हुआ है हमारे गांव में।
हाँ पहली बार।
अभी तक पूरे मौजे में, इस क्षेत्र में ऐसा कभी नहीं हुआ, पहली बार ऐसा हुआ है।
और भी कोई घायल है आपके गांव में?
रात्रि में रात्रि में दो बार अटैक हुआ और दो बार और अटैक हुआ है।
दो बार फिर से आया।
एक टाइम ग्यारह बजे का, एक जो है छः बजे का टाइम है। जो ये लड़की घायल हुई, एक और औरत है वो भी घायल हुई है, पैर में उसके काफ़ी जो है कि।
अच्छा, तो उन पर ग्यारह बजे रात को अटैक हुआ।
ग्यारह बजे रात में इधर से आया था उस तरफ से, तो उस तरफ से लेकर के डंडा लोगों ने भगाया था, तब जाके वो यहाँ आके इधर इधर से निकल गया।
इसका हमला करने के बाद
फिर बाद में रात में दो बजे आया, रोज दो बजे रात में उस चाचा ने देखा था।
अच्छा, ये बताएंगे आपकी एक ही भेड़िया है या ज्यादा थे?
ये मालूम नहीं एक ही एक या दो।
दो देखे आप?
दो दिखे दो दिखे हैं, दो भेड़िए दिखे हैं।
हमला उस पे किया भाभी पे, और दूसरा वाला इन पे हमला हमला किया।
तो अब तो कहीं ना कहीं डर बढ़ गया है, बच्चों के लिए भी बढ़ गया है दादा डर है ना। तो अब अब आप लोगों ने अपनी सुरक्षा के लिए कुछ किया है या फिर वन विभाग की टीम करके जाएगी?
सोचे कि हाँ, सोचा साहब आप लोग करोगे तो हम फिर क्या पर कह सकते हैं यहाँ।
जी, वन विभाग की टीम आएगी, वो कह के गए हैं कि यहाँ पर जाल लगाया जाएगा।
हाँ।
जी हाँ, कह के गए कह के गए हैं यहाँ पर हम आकर के जाल लगाएंगे, उनको देखेंगे और पकड़ने की कोशिश भी करेंगे।
अच्छा, उनके द्वारा ये बताया गया था कि ये भेड़िए ही थे या कोई और जानवर था, वन विभाग ने ये कोई पुष्टि की?
वो लोग वो वो भी मतलब कह रहे थे कि हम इसको नापेंगे फिर देखेंगे और ये भेड़िया है, हमको लगता है वो लोग कह रहे थे कि भेड़िया है।
तो देखिए यहाँ पर जो स्थिति है वो कुछ ऐसी बनी हुई है। कल शाम ही यहाँ पर हमला हुआ, दो महिलाओं पर अटैक किया गया है, इनके हाथों में काफ़ी चोट आई है, जो दूसरी महिलाएं हैं उनके पैरों में भी चोट आई है। वन विभाग की टीम यहाँ पर पहुंची ज़रूर थी, लेकिन वन विभाग की टीम ने यहाँ पर यह कहा है कि आ, हम आएंगे दोबारा से और फिर यहाँ पर पिंजरा भी लगाएंगे। कुछ और लोगों से भी हम बातचीत करने की कोशिश करते हैं। आप लोगों ने देखा भेड़िया यहाँ पे?
हाँ, हम लोगों ने देखा है। हमारे सामने ही अटैक हुआ, हम लोग दौड़े, लाठी डंडों से भगाया उसको। तब
तो आपने देखा था भेड़िया ही था?
अब भेड़िया उसको हम लोग इतना नहीं पहचान पाए दौड़ भाग में, लेकिन देखा है जानवर।
हाँ, ठीक तरीके से मैं ये नहीं कह सकता हूँ कि भेड़िया ही है, लेकिन है वो भेड़िया।
मीनाक्षी, जरा लोगों से ये पूछिए, क्योंकि यहाँ सीतापुर में जहां आप मौजूद हैं सिर्फ भेड़िया नहीं है बल्कि बाघ का भी खतरा है।
अगर भेड़िया नहीं हो।
ऐसे में अगर दो दो जगह अटैक्स हो रहे हैं तो क्या ये दोनों ही जानवर, दोनों ही आदमखोर अटैक कर रहे हैं? लोगों ने क्या देखा कि आखिर भेड़िए थे या बाघ था? क्योंकि दोनों ही आदमखोरों का यहाँ आतंक देखा जा रहा है।
बिल्कुल सनोनी, ये लोग साफ तौर पर ये बता रहे हैं कि भेड़िया ही था, लेकिन इसकी पुष्टि वन विभाग ही करेगा कि भेड़िया ही था, लेकिन जो निशान थे उसे देख करके कहीं ना कहीं वन विभाग की तरफ से पुष्टि की गई है। ये जो पूरा एरिया है इस तरफ सिर्फ और सिर्फ भेड़ियों का कहर और खौफ देखने को मिल रहा है। ब्रह्मावली जो कि शाहजहांपुर से लगते हुए गाँव है वो सीतापुर जिले में ही आते हैं, वहां पर बाघ का खौफ देखने को मिल रहा है। हालांकि बाघ को लेकर के ये बताया गया था कि वो आदमखोर नहीं है, लेकिन भेड़ियों के बारे में क्योंकि हमने पहले भी दिखाई थी आपको एक खबर की किस तरीके से एक वृद्ध महिला पर अटैक किया गया था और उसकी जान चली गई थी। कई लोग ऐसे हैं जो कि घायल बताए जा रहे हैं और सीतापुर जिले के ये महमूदाबाद के ही सारे गांव हैं जहां पर लोग घायल बताए जा रहे हैं। कुछ और लोगों से भी हम बात करते हैं। आप लोगों ने भी भेड़िया देखा था?
हाँ, देखा था, हमने भी देखा था। हम लोग वहाँ बैठे ही थे, जैसे इनको पहले औरत को भी अटैक किया, जब हम लोग सब लोग डंडे लेके दौड़े तो उनको छोड़ा और उधर तरफ ये चिल्लाने लगी कि हमारे, तब वहाँ दौड़े तो वहाँ उसको डंडे जब मारा गया तो वो धान में कूद गया। पहले अटैक फिर दोबारा किया वापस, फिर वो कूद गया, तब वो भाग गया। तब काफ़ी लोग, लगभग पचास लोग हम पहुँच गए।
तो देखिए इस तरीके से अपनी जान बचाना कितना मुश्किल हो गया है यहाँ के लोगों के लिए। सीतापुर हो, बहराइच हो या फिर लखीमपुर खीरी हो, हर जगह से बाघ और भेड़िए का आतंक देखने को मिल रहा है। बहराइच में हमारे सहयोगी वैभव हमारे साथ बने हुए हैं, वैभव को रुख कर लेते हैं। वैभव, वहां पर कई घटनाएं हो चुकी हैं और इसी के साथ कई लोग घायल भी बताए।